Hello and good evening everyone, welcome back to the channel. एक बार फिर Bills Of Exchange की आगे की जर्नी कंटिन्यू करेंगे। हमने ड्रॉवर के केस के चारों यूजेस पढ़ लिए कि भाई ड्रॉवर अपने एक गिवन बिल को किस तरीके से चार पर्पस के लिए यूज कर सकता है। चारों पर्पस की एंट्रीज, सारे केसेस, सारे क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी लगा लिए हैं। इन केस अगर अभी तक आपने नहीं देखा है और इस चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है तो प्लीज पुराने वीडियोस पहले देख लीजिए, फिर आगे का कॉन्सेप्ट आज से हम शुरू करते हैं। तो once the four uses of bills are explained, are done, अब आगे के केसेस पढ़ेंगे हम। चारों केसेस आपने पढ़ लिए। When the drawer retain the bill with himself till the due date, when the bill is discounted with the bank by the drawer before the due date, when the bill is endorsed to third parties, and fourth, when the drawer sends the bill to the banker for collection on or before the due date. तो आज का टॉपिक क्या है? आज हम पढ़ेंगे retiring a bill under a rebate. अगर हम बिल को रिटायर करते हैं, a bill under a rebate. अब what is this rebate and what is this retiring a bill, ये दो टॉपिक आज हम पहले समझते हैं। तो देखिए, रिटायरिंग अ बिल का मतलब होता है रिटायर करना, बिल को रिटायर करना मतलब उसको छुट्टी पे भेज देना नहीं होता। Means before the due date. अगर आपकी ड्यू डेट थी, सपोज आपने एक बिल बनाया है फर्स्ट जुलाई 2023 को फॉर टू मंथ्स, तो इसकी ड्यू डेट कब आएगी बताइए जल्दी से। ड्यू डेट क्या फॉल करेगी? फर्स्ट जुलाई से फर्स्ट अगस्त, फर्स्ट अगस्त से first September and plus three days of grace period, that means fourth September. Fourth September 2023 will be the due date. अब अगर हमने ड्रॉवर ने ड्रॉई से कहा है भाई इस दिन तक पेमेंट कर देना, तो कई बार ऐसा होता है कि हम ड्रॉवर को टाइम देते हैं लेकिन ड्रॉवर क्या करता है, उससे पहले ही पेमेंट करने को एग्री हो जाता है। उसके बाद फंड अरेंज हो जाते हैं, वो कहता है भाई हमारे पास मान लीजिए अगस्त में ही पैसे आ गए, तो क्या वो हमको पैसे पहले पे कर देगा? As a businessman, as a seller, as a drawer, मेरे के पास तो एडवांटेज है ना कि मैं तो चाहूँगा जल्दी से जल्दी हमारा डेटर्स रिकवर हो जाए, बिल्स रिसीवेबल रिकवर हो जाए। तो ऐसे में if drawee makes payment of the bill before the due date, that is called retiring a bill. Bill को रिटायर कर रहा है ड्यू डेट से पहले पे करके।
लेकिन इससे उसको क्या एडवांटेज, उसके ऊपर एक हेडेक खत्म होगा, हमारे लिए अच्छी बात है। लेकिन कई बार इस पर्पस को इनिशिएट करने के लिए हम ड्रॉई को ऑफर देते हैं, कहते हैं अगर आपने ड्यू डेट से पहले पे कर दिया तो I will offer you certain discounts, मैं इस पर भी आपको कुछ ऑफर दे दूंगा कि भाई आपका जितना बिल अमाउंट था उसमें से कुछ पैसे कम पर पे करना। लेकिन कब दूंगा ये डिस्काउंट? अगर आपने ड्यू डेट से पहले पे किया। कितना दूंगा? जितने दिन पहले आप पे कर दोगे। अगर आपने एक महीना पहले पे कर दिया तो मैं एक महीने के हिसाब से आपको डिस्काउंट दे दूंगा। दो महीने पहले पे कर दिया तो दो महीने के हिसाब से डिस्काउंट दे दूंगा। तो that discount which is allowed to the drawee by the drawer, drawer ने ड्रॉई को जो डिस्काउंट दिया, क्यों दिया? ताकि वो ड्यू डेट से पहले पेमेंट कर दे। अगर ड्यू डेट से पहले आप पेमेंट करोगे और उस केस में हम आपको कोई डिस्काउंट अलाउ कर रहे हैं तो that discount is called rebate. तो इसी पूरे कॉन्सेप्ट को बोलते हैं retiring a bill under a rebate, कि ड्रॉई जब अपने बिल को रिटायर कर रहा होता है by making prompt payment before the due date, जल्दी पे कर देता है टू अवेल रीबेट, रीबेट को गेन करने के लिए। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं retiring a bill under a rebate. इसमें एंट्रीज क्या होंगी एक बार फिर से देख लेते हैं, क्या क्या एंट्रीज बनेंगी, किन पार्टीज को इन्वॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो पार्टीज आ रही हैं, ड्रॉवर एंड ड्रॉई। सिर्फ इन्हीं दोनों पार्टीज के बुक में हम एंट्रीज बनाएंगे। देखिए क्या क्या एंट्री बनेगी भाई। एक मान लेते हैं ड्रॉवर है हमारे पास, ड्रॉवर को एक्स मान लेते हैं इस बार, एंड ड्रॉई हमारे पास है जिसको हम वाई अज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला ट्रांजैक्शन कब आएगा? पहला ट्रांजैक्शन सेल एंड परचेज का, means X sold goods to Y. अब एक्स ने अगर गुड्स सोल्ड किया वाई को, ये एंट्रीज आप पहले से पढ़ते आ रहे हो, कॉमन एंट्री है, तो एक्स अपनी बुक में क्या दिखाएगा? Y's account debit to sales account, वो अपनी बुक में Y debit to sales account की एंट्री दिखाएगा। और वाई अपनी बुक में क्या दिखाएगा? बीइंग अ ड्रॉई, वो कहेगा मैंने गुड्स खरीदे हैं, किससे खरीदे हैं? एक्स से परचेज किए हैं, तो वो अपनी बुक में क्या दिखाएगा? Purchases account debit to X account, वो अपनी बुक में दिखाएगा कि परचेज अकाउंट डेबिट किया और एक्स से हमने खरीदा। ठीक है, फिर सेकंड केस बनेगा क्या? जब बिल एक्सेप्ट होता है, when Y accepts the bill drawn by X. अब एक्स ने बिल ड्रॉ किया और वाई ने उस बिल को अगर एक्सेप्ट किया तो हमारे पास एंट्री बनेगी। क्या एंट्री बनेगी? वाई के एक्स के पास आएगा bill receivable account debit to किससे रिसीव किया हमने, वाई से, तो वाइज अकाउंट, वाई का अकाउंट क्लोज कर दिया और बिल एक्सेप्ट कर लिया। वाई के पास क्या एंट्री बनेगी, वाई कहेगा भाई हमने एक्स का अकाउंट क्लोज किया, डेटर का अकाउंट, क्रेडिटर का अकाउंट क्लोज किया और एक नई बिल पेबल नामक लायबिलिटी को अपना लिया, तो उसके पास बिल आ गया। अब बिल जितने भी दिन के लिए बनेगा ड्यू डेट होगी। अब हम केस क्या पढ़ रहे हैं कि अगर वो बिल को रिटायर कर दे बिफोर ड्यू डेट, तो जब भी तीसरा केस आएगा इसमें when Y retires his bill before due date, अगर वाई ने अपने बिल को रिटायर कर दिया बिफोर ड्यू डेट, तो भाई हमको पेमेंट तो मिलेगा लेकिन हमको कुछ डिस्काउंट ऑफर करना पड़ेगा। तो हमें क्या मिल रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट, जितना पैसा हमें रिसीव करेंगे, पूरा रिसीव नहीं करेंगे क्योंकि कुछ हमको डिस्काउंट जिसको बोलेंगे क्या, रिबेट। तो आप क्या दिखाओगे, rebate account, rebate on bill भी बोल सकते हो, rebate on bill account debit या सिंपली रिबेट अकाउंट भी दिखा सकते हो। टू बिल हमारा जो कैंसिल हो जाएगा, बिल रिसीवेबल अकाउंट। तो आप दिखाओगे जो बिल हमारा बना था, बिल रिसीवेबल था, वो क्लोज हो रहा है, उसमें से जितना अमाउंट हमको मिलना था वो रिसीव हो गया, कुछ अमाउंट हमने रिबेट के नाम पर अलाउ कर दिया टू दी ड्रॉई। ड्रॉई क्या दिखाएगा कि वो उस डेट पर जब पेमेंट करेगा तो उसका बिल्स पेबल तो क्लोज हो रहा है, बिल पेबल अकाउंट डेबिट हो जाएगा, लेकिन उसने पूरा पैसा नहीं पे किया, उसने जितना पेमेंट किया वो क्रेडिट करेगा और बाकी अमाउंट क्या है उसको रिसीव हुआ है रिबेट, तो वो दिखाएगा रिबेट ऑन बिल, क्रेडिट कर देगा रिबेट ऑन बिल अकाउंट को। तो इस तरीके से आप देखोगे जब भी हम रिबेट अलाउ करेंगे, कौन अलाउ करेगा, ड्रॉवर। किसको रिसीव होगा वो रिबेट, ड्रॉई को रिसीव होगा। तो दोनों ही अपनी बुक में रिबेट ऑन बिल एक नया अकाउंट ओपन कर देंगे। समझ में आया? सिंपल सा केस है, इजी है। स्टार्ट करें इस पर एक प्रैक्टिस क्वेश्चन। देखिए हमारे पास एक क्वेश्चन है, इसको देखते हैं और इसके लिए दोनों पार्टीज की बुक बना लेते हैं। भाई सबसे पहले ड्रॉवर और ड्रॉवी की बुक बना लीजिए क्योंकि आपको जनरल एंट्री करनी होगी। तो date, particulars, LF, debit amount, credit amount, ऊपर आप हेडिंग डाल दी जर्नल। तो आगे हम देखते हैं एक ड्रॉवर होगा एक ड्रॉई होगा, पहले से बना लीजिए फॉर्मेट, आपको एंट्रीज पास करनी ही करनी होगी। तो देखिए date, Particulars, LF, debit amount and credit amount, ऊपर हेडिंग आएगी जर्नल। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए, On 1st July 2022, Chandar sold goods to Dinesh of the list price 50,000 at 20% trade discount. अब देखिए, तो चंदर ने सोल्ड किया, तो चंदर कौन हो गया? ड्रॉवर। आप लिख दोगे चंदर की बुक ड्रॉवर है, एंड किसको सोल्ड किया? दिनेश को। तो ड्रॉई कौन हो गया? दिनेश। तो सेलर होता है ड्रॉवर, कस्टमर होता है ड्रॉई। कितने का सोल्ड किया? पचास हजार का एट ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट। तो पहली एंट्री आ गई हमारे पास। क्या एंट्री बनेगी? फर्स्ट जुलाई 22 को चंदर ने गुड सोल्ड किया है दिनेश को पचास हजार का at twenty percent trade discount. Trade discount को हम शो नहीं करते थे, ओरली डिडक्ट कर देंगे। तो पचास हजार का twenty percent ten thousand, ten thousand minus कर देंगे। तो हमने गुड सोल्ड कितने का किया है? तो चंदर अपनी बुक में दिखाएगा कि उसने क्रेडिट सोल्ड किया है दिनेश को। Dinesh account debit to sales account, कितने का सोल्ड किया है गुड्स? फोर्टी थाउजेंड। फोर्टी थाउजेंड कहां से आया? पचास हजार का लिखा था, तो पचास हजार का ट्वेंटी परसेंट, तो फिफ्टी थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा दस हजार। तो दस हजार हम माइनस कर देंगे एज अ ट्रेड डिस्काउंट, इसको कहीं नहीं शो करते, ये आपने पहले पढ़ रखा है जर्नल में। सीधे चालीस हजार का सोल्ड किया। सेम एंट्री दिनेश अपनी बुक में दिखाएगा सेम डेट पर फर्स्ट जुलाई 22। दिनेश क्या दिखाएगा कि उसने परचेज किया है, तो परचेज अकाउंट डेबिट टू किससे किया है? चंदर से, चंदर्स अकाउंट। कितने का खरीदा? चालीस हजार रुपए का खरीदा। तो दिनेश ने सोल्ड किया, चंदर ने सोल्ड किया, दिनेश ने परचेज किया, दोनों की बुक में एंट्री हो गई। आगे पढ़ते हैं, देखिए, and on the same day drew a bill on Dinesh for the amount due payable after three months. तो सेम डे तीन महीने का बिल बना दिया, दिनेश एक्सेप्टेड द बिल, और दिनेश ने एक्सेप्ट करके वापस किया। तो अब एक्सेप्टेंस की एंट्री आ जाएगी, बिल बन गया सेम डेट पर ही, तो बिल रिसीवेबल आया हमारे पास, अकाउंट डेबिट। कहां से आया ये बिल? दिनेश के पास से।
दिनेश अकाउंट आप क्लोज कर दोगे, जो हमारा ड्रॉवर, आ, डेटर था उसका अकाउंट क्लोज करके हमने बिल रिसीवेबल नामक एक अकाउंट ओपन कर दिया, क्योंकि अब कन्वर्ट हो गया, तो debtor is converted to B R, B R receive हो गया। सिमिलरली दिनेश अपनी बुक में सेम डेट पर क्या शो करेगा कि उसने चंदर का अकाउंट क्लोज किया, चंदर्स अकाउंट डेबिट करके क्लोज कर देगा और एक नई लाइबिलिटी को ओपन करेगा बिल्स पेबल अकाउंट। तो उसके लिए एक नई लाइबिलिटी आ गई चालीस हजार रुपए की। ये दो केसेस आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसके बाद क्या हुआ, ऑन फोर्थ सितंबर, फोर्थ सितंबर का मतलब क्या है, देखिए तीन महीने का बिल ड्रॉ हुआ था, तो ड्यू डेट क्या निकलती है हमारी, अगर आप देखो फर्स्ट जुलाई से थ्री मंथ्स का अगर हम ड्यूरेशन ले तो फर्स्ट जुलाई से first August, first September, first October plus three days of grace period, तो फोर्थ अक्टूबर हमारी ड्यू डेट होती है। लेकिन इन्होंने फोर्थ सितंबर को, यानी एक महीना पहले, ड्यू डेट क्या आती फोर्थ अक्टूबर, लेकिन एक महीना पहले फोर्थ सितंबर 2022 को Dinesh retires his bill, his acceptance, मतलब एक्सेप्टेंस मतलब बिल जो एक्सेप्ट किया था, receiving a rebate of 15% per annum. कि दिनेश ने क्या किया, किस डेट पर, फोर्थ सितंबर, यानी एक महीना पहले ही उसने बिल का पेमेंट कर दिया। तो बिल कितने का था, बिल का पेमेंट करेगा तो bill payable account debit to bank account, जितना अमाउंट पे करेगा, और हम उसको कुछ डिस्काउंट देंगे जिसको बोलेंगे रिबेट, तो रिबेट ऑन बिल अकाउंट, ठीक है। तो कितने का था, और सेम एंट्री हमको भी दिखाना पड़ेगा, यानी चंदर को भी दिखाना पड़ेगा कि फोर्थ सितंबर को 2022 में उसको पैसे मिले, पेमेंट हो गया, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा, जितना पैसा मिला, जितना मिला पूरा तो मिला ही नहीं है क्योंकि कुछ रिबेट हमको देना पड़ा, तो रिबेट अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू किससे, बिल रिसीवेबल से, तो बिल रिसीवेबल हमारा क्लोज हो जाएगा अब। तो अब मेन पर्पस है अमाउंट को पता करना, कितना रिबेट दिया भाई हमने, बिल कितने का था, चालीस हजार का था, ये तो हमको पता है कि चालीस हजार का बिल क्लोज हो गया दोनों ही पार्टी के लिए, लेकिन कितना पैसा मिला और कितना डिस्काउंट गया, तो इसके लिए अभी आपको बताया कि कितने का बिल है, रिबेट कितना निकलेगा, अमाउंट कितना है बिल का, चालीस हजार रुपए, चालीस हजार पेबल है, इंटू रिबेट का अमाउंट कितना है, फिफ्टीन परसेंट पर एनम, बोला है ना फिफ्टीन परसेंट पर एनम, यानी पूरे साल का पंद्रह परसेंट होता, लेकिन हमने क्या होता है जितने दिन पहले पेमेंट कर दिया, कितने दिन पहले पे कर दिया, फोर्थ अक्टूबर ड्यू डेट थी लेकिन आपने फोर्थ सितंबर को पे किया, तो एक महीने पे कर दिया, एक महीना पहले, तो एक महीने का डिस्काउंट मिल जाएगा वन बाई ट्वेल्व। दो महीने पहले पे किया होता तो two by twelve, three months पहले पे किया होता तो थ्री बाई ट्वेल्व, डेज में आता तो डेज अपॉन थ्री सिक्सटी फाइव। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, आपको रिबेट मिल जाएगा। कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड। तो फाइव हंड्रेड रुपीज का आपको रिबेट मिल गया। तो हमने रिबेट अलाउ किया पांच सौ रुपए का, तो उसने चालीस हजार में से पांच सौ रुपए छोड़ दिए हमने, और हमने कहा कि बाकी थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड हमको पे कर दो। तो उसने हमको कितना पे किया, चालीस हजार के बिल पर थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे किया और फाइव हंड्रेड का हमने उनको रिबेट अलाउ कर दिया। तो समझ में आया how to record entries in the case of rebate. तो रिबेट और डिस्काउंट में कई बार बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, होता सेम चीज है, rebate and discount both are almost similar thing, it's just the purpose कि कब हम ये रिबेट अलाउ कर रहे हैं और कब रिबेट या कब डिस्काउंट बोलते हैं। At the time of buying and selling अगर हम कुछ ऑफर देते हैं तो that was discount. At the time of availing payment from the customer अगर हम कुछ डिस्काउंट देते तो दैट वाज कैश डिस्काउंट। लेकिन अगर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स यूज हो रहे हैं, negotiable instrument like bills of exchange, promissory note, और यहां पर अगर हम कस्टमर के ऊपर ड्यू डेट तक पेमेंट का ऑप्शन देते हैं और कस्टमर से बोलते हैं कि अगर ड्यू डेट से पहले पेमेंट कर दिया तो हम आपको कुछ ऑफर देंगे, तो दैट अमाउंट रिबेट कहलाता है। ठीक है, तो रिबेट का भी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अगली क्लास में जरूर जुड़िए क्योंकि अगली क्लास होगी सबसे ज्यादा खास। खास क्यों होगी, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is dishonouring of bill. Dishonouring क्या होता है, क्या एंट्री बनेगी, रिन्यूअल का कॉन्सेप्ट समझेंगे। अभी बहुत कुछ बचा है, अच्छा चैप्टर है, हमारे साथ जुड़िए, अपने क्लासमेट्स को शेयर करिए, ये वीडियो फैलाइए, थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, लाइक करिए वीडियो को और पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में। Till then keep smiling, keep studying. Thank you so much.